अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, welcome to CourseEdx। आज हम Operating System के चैप्टर फोर को आगे लेके चलते हैं और आज हम डिस्कस करेंगे नेसेसरी कंडीशन फॉर डेडलॉक। देखिए, हमने पिछली क्लास में डेडलॉक को डिस्कस किया था। डेडलॉक मैंने आपको एक जनरल लाइफ एग्जांपल से समझाया था। आज एक स्लाइड में भी इसकी एग्जांपल मौजूद थी, आज उसको भी थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं ताकि डेडलॉक का एक रिकैप भी हो जाए और नेसेसरी कंडीशंस को भी हम डिटेल में इंशाल्लाह डिस्कस करेंगे। ठीक है, अब आपके पास जो बेसिकली डेडलॉक है वो क्या है, अब हम बात करेंगे कंप्यूटर टर्म्स में। तो फॉर एग्जांपल हमारे पास दो प्रोसेसेस हैं और दोनों प्रोसेसेस क्या करना चाहते हैं, एक बेसिकली किस चीज को, एक डॉक्यूमेंट को रिकॉर्ड करके और स्कैन करके सीडी में राइट करना चाहते हैं। ठीक है, यानी कि उसको सीडी रिकॉर्डर की जरूरत होगी और स्कैनर की जरूरत होगी, राइट। तो अब जो प्रोसेस ए है उसको दे दिया गया है स्कैनर, ठीक है, और प्रोसेस बी जो है उसको दे दिया गया है सीडी रिकॉर्डर। ठीक है, अब जब ये दोनों अपना काम कर रहे हैं तो इसी दौरान में प्रोसेस ए ने जो है वो प्रोसेस बी से पूछा कि क्या आप मुझे सीडी रिकॉर्डर दे सकते हैं, प्रोसेस ए जिसके पास स्कैनर है। तो प्रोसेस ए ने जब रिक्वेस्ट की या डिमांड की उसकी कि मुझे सीडी रिकॉर्डर भी चाहिए, तो उस टाइम पे आप देखें कि वो अपना रिसोर्स रिलीज नहीं कर रहा, उस रिसोर्स को क्या कर रहा है, स्कैनर को नॉन शेयरेबल रख रहा है। मतलब क्या कि वो अगर उस रिसोर्स को रिलीज कर दे ताकि उससे कोई और प्रोसेस भी जो है वो फायदा ले सके, लेकिन ऐसा नहीं कर रहा। वो वो क्या कर रहा है कि उस स्कैनर वाले जो रिसोर्स है उसको नॉन शेयरेबल रख रहा है, अपने पास होल्ड कर रहा है और क्या कर रहा है, डिमांड कर रहा है एक नए रिसोर्स की। ऐसी सिचुएशन में क्या होता है, प्रोसेस बी जो है वो क्या कर लेता है, वो सीडी रिकॉर्डर अपने पास रखते हुए डिमांड कर लेता है स्कैनर की। तो अब क्या होगा, एक क्लोज चेन के अंदर एक सर्कुलर वेट शुरू हो जाएगा। क्या मतलब कि प्रोसेस ए और प्रोसेस बी एक ही काम कर रहे थे, लेकिन एक ही टाइम पे दोनों को दूसरे रिसोर्सेज की जरूरत पड़ी, लेकिन दोनों प्रोसेसेस क्या काम कर रहे हैं, अपने रिसोर्सेज को होल्ड रख रहे हैं और दूसरे की डिमांड कर रहे हैं। तो क्या होगा, एक ऐसी वेटिंग स्टेट अकर हो जाएगी जो कि कभी खत्म ही नहीं होगी, और इस स्टेट को हम क्या कहते हैं, डेडलॉक। I hope so ये डेडलॉक का एक छोटा सा रिकैप आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम डिस्कस करते हैं कि डेडलॉक अकर करने के लिए या डेडलॉक के लिए नेसेसरी कंडीशंस कौन सी है। तो पहली जो कंडीशन है वो है म्यूचुअल एक्सक्लूजन। इसका क्या मतलब है, देखें आपके पास जो आपका प्रोसेस है, जो डेडलॉक अगर आप अकर करना चाहते हैं या डेडलॉक जो है उसके लिए नेसेसरी पहली कंडीशन आपके पास म्यूचुअल एक्सक्लूजन है। म्यूचुअल एक्सक्लूजन का मतलब क्या है, म्यूचुअल एक्सक्लूजन का मतलब यह है कि प्रोसेस के पास एक रिसोर्स एटलीस्ट ऐसा होना चाहिए जो कि नॉन शेयरेबल हो। मतलब क्या कि जो रिसोर्स है वो किसी और के साथ शेयर ना करे, जब तक वो रिसोर्स, वो प्रोसेस खत्म नहीं हो जाता वो उस रिसोर्स को किसी के साथ भी शेयर ना करे, यानी कि परमिशन ना हो उस रिसोर्सेज की। इसे हम कहेंगे क्या, म्यूचुअल एक्सक्लूजन। मतलब क्या कि जो ये हम लेट से हम कहते हैं कि ये एक रिसोर्स है, ठीक है, और ये मैं भी इस्तेमाल कर रहा हूँ, ये आप भी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो हम कहेंगे ये म्यूचुअल इंक्लूजन है। और अगर ये मैं सिर्फ मैं अपने पास रख रहा हूं, ठीक है, तो ये म्यूचुअल एक्सक्लूजन है, इसको हमने म्यूचुअल यूज से निकाल दिया, तो निकालने को क्या कहते हैं, एक्सक्लूड करना या एक्सक्लूजन, राइट है। और अगर ये हम दोनों इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम कहेंगे ये म्यूचुअल इंक्लूजन के अंदर है, राइट। दूसरा जो दूसरी कंडीशन है वो क्या है, hold and wait. Hold and wait का मतलब यह है कि आपका जो एक रिसोर्स है आप उसको होल्ड रखें और शेयर ना करें और दूसरे रिसोर्स की डिमांड करके उसका वेट करें। इस कंडीशन को हम कहेंगे कि ये क्या है आपके पास, होल्ड एंड वेट, कि आपने एक रिसोर्स को ऑन किया हुआ है और आप एडिशनल रिसोर्सेज की डिमांड कर रहे हैं Operating System से, ठीक है। तीसरी कंडीशन आपके पास क्या है, नो प्रिम्पशन। मतलब क्या कि जो प्रोसेसेस है वो अगर लेट से एक रिसोर्स जो है वो एक प्रोसेस को एलोकेट हो गया है, जैसे हमने पहले डिस्कस किया कि जो प्रोसेस ए है उसको स्कैनर मिल गया और जो प्रोसेस बी है उसको सीडी रिकॉर्डर मिल गया, तो बेसिकली क्या होगा, अब जो प्रोसेस ए को स्कैनर मिल गया वो इस स्कैनर को प्रिंट नहीं कर रहा, किसी दूसरे प्रोसेस को नहीं देगा, उसको नॉन शेयरेबल रखेगा और उसको अपने पास रखेगा। अच्छा, इसमें जो चौथी कंडीशन है हमारे पास और जो लास्ट कंडीशन है that is circular wait. अच्छा, सर्कुलर वेट आपको ये समझ आ जाएगा कि जब दो प्रोसेस हैं उनका एक दूसरे के साथ वन टू वन कनेक्शन हो, वन टू वन कनेक्शन से मुराद ये है कि अगर दो प्रोसेसेस हैं तो एक के पास एक रिसोर्स हो और दूसरे के पास दूसरा रिसोर्स हो और वो उन रिसोर्सेज को शेयर ना कर रहे हो और हर प्रोसेस ने एटलीस्ट वन रिसोर्स को अपने पास होल्ड डाउन रखा हो, ठीक है। अब ये जो क्लोज वेट है इसकी आपको नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह मैं डायग्रामेटिकली क्लियर कर दूंगा जब हम इससे प्रिवेंशन की बात करेंगे कि हमने Dead Lock से कैसे बचना है। तो जो चार कंडीशंस है नेसेसरी वो कौन कौन सी है, म्यूचुअल एक्सक्लूजन मतलब क्या कि एक रिसोर्स जो है वो नॉन शेयरेबल होना चाहिए। दूसरा क्या है, होल्ड एंड वेट, उसका क्या मतलब है कि आपने एक रिसोर्स को होल्ड डाउन रखना है और दूसरे का वेट करना है, ठीक है। तीसरी है नो नो प्रिम्पशन, मतलब क्या कि जो रिसोर्स है वो आप किसी दूसरे प्रोसेस को नहीं दे सकते जब तक पहला प्रोसेस रिलीज ना करे या पहला प्रोसेस खत्म ना हो जाए। और सर्कुलर वेट क्या है कि तमाम तर प्रोसेसेस जो है उनके पास एटलीस्ट एक रिसोर्स ऐसा होना चाहिए जो कि नॉन शेयरेबल हो और प्रिम्पशन भी उसमें ना हो। I hope so ये कंडीशंस आपको क्लियर हो गई होंगी। इंशाल्लाह इस चैप्टर की आखिरी क्लास हम इंशाल्लाह रिकॉर्ड करेंगे और उसमें हम ये डिस्कस करेंगे कि इन Dead Lock की कंडीशंस को कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है और Dead Lock से कैसे बचा जा सकता है। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मुलाकात करते हैं, तब तक के लिए स्टे ट्यून्ड, अल्लाह हाफिज।